सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक काफ़ी कमाल के अपडेट के बारे में, जिसके अंदर आप लोग देख सकते हो कंट्रोल सेंटर है वो चेंज हो चुका है। आपकी जो यहाँ पर लॉक स्क्रीन है वो पूरी की पूरी चेंज हो चुकी है। कस्टमाइजेशन है वो इसके अंदर आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मिलते हैं। वॉलपेपर्स है वो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पर चेंज कर सकते हो। आपको क्लॉक डिज़ाइन है वो चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है, विजेट्स को चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है और प्लस एक कंप्लीट यूआई है वो आपको मिलती है। सो कैसे आप लोगों को अप्लाई करना है और कंप्लीट फीचर जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखना, और वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक कर सकते हो। इस तरीके की वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर सकते हो। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट चेंज के बारे में, जो कि आप लोगों को मिलता है सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। तो जैसे आप लोग ओपन करोगे आपको एक चेंज है वो यहाँ पर नोटिस होगा कि यहाँ पर ये जितने भी जो आइकन्स है वो आप लोगों को सभी चेंज देखने को मिलते हैं। सो काफ़ी एक अच्छा पेज है ना वो नज़र आ रहा है, जो कि आप लोगों को अभी ओप्पो का जो कलर ओएस 13.1 का अपडेट है वो मिलता है, उससे यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को डिफरेंट देखने को मिलता है। सेकंड चीज़ के बारे में बात करें तो वो है आपका यहाँ पर कंट्रोल सेंटर। यहाँ पर आप लोगों को ऊपर की तरफ वाईफाई प्लस डार्क मोड के जो टॉगल्स हैं इनकी जो शेप है ना, कॉर्नर्स है, वो आप लोगों को यहाँ पर थोड़े और राउंड देखने को मिलते हैं, और नीचे से भी आप लोगों को कुछ आइकन है उनके अंदर चेंज है ना वो यहाँ पर मिल जाते हैं। वहीं हम लोग बात करें आइकन्स के बारे में तो आइकन आप लोगों को काफी ज्यादा यहाँ पर कमाल के देखने को मिलते हैं। अब कमाल के मैं यहाँ पर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर आप लोगों को मूविंग आइकन्स है वहां पर मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये सेटिंग एप्लीकेशन का आइकन है, यहाँ पर मूव करता रहता है, तो टेंशन मत लेना, इससे बैटरी ड्रेन का इश्यू है वहां पर बिल्कुल भी नहीं होगा। और भी आप लोगों को आइकन्स हैं उनके अंदर जो मूविंग चेंजेस है वो मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये इंटरनेट का आप लोगों को आइकन मिलता है, तो आप लोग इसको चेक कर सकते हो। बाकी सबसे कमाल का जो चेंज है ना वो आपको मिलेगा लॉक स्क्रीन के अंदर। आप लोगों को सिंपली क्लॉक पे कुछ इस तरीके से टैप करके रखना है और यहाँ से आप लोगों को इसको वॉलपेपर है वो यहाँ पर चेंज कर सकते हो। तो सबसे सही मेरे को ये स्पेस वाला वॉलपेपर है वही लगता है, तो आप लोग भी इसको अप्लाई करके रख सकते हो। बाकी आप लोगों को यहाँ पर क्लॉक पे क्लिक करना है ताकि आप लोग जो क्लॉक है उसकी फॉन्ट्स है ना वो यहाँ पर चेंज कर सको। तो ये वाला सही लग रहा है, इसी को हम लोगों ने अप्लाई कर लिया है। प्लस इसकी जो जगह है ना वो भी आप लोग यहाँ पर चेंज कर सकते हो। यहाँ पर एकदम सही है, ट्रांसपेरेंसी है वो आप लोग कर सकते हो, लेकिन इसको डार्क ही रखना तभी यहाँ पर ज़्यादा ये अच्छा लगेगा। बाकी आप लोग इसकी साइज है वो चेंज कर सकते हो। अभी इसको आप लोग जैसे सेव कर दोगे तो कट कर देना है और यहाँ से आप लोगों को जो विजेट्स है उनको चूज करने का ऑप्शन है वो मिल जाता है। सो जो भी आप लोगों को फेवरेट विजेट्स है वो पसंद आते हैं तो उनको आप लोग यहाँ पर इस तरीके से अप्लाई कर सकते हो। बाकी मैं आप लोगों से बात करूँ एक और इसके चेंज के बारे में, तो यहाँ से आप लोगों को जो डायनेमिक आइलैंड है उसको भी आप लोग सेट कर सकते हो। अब उसको सेट करने के लिए आपको सिंपली एक सेटिंग है ना वहाँ पर करनी होगी।
यहाँ से ये जो लाइन है तो नीचे की तरफ स्लाइड करना है, तो ये जो कंट्रोल सेंटर है जो कि लॉक स्क्रीन का है वो ओपन हो जाएगा। आपको आइलैंड का ऑप्शन मिलेगा, इसको ऑन कर देना है। अभी बाय डिफॉल्ट आपके डिवाइस के अंदर इस तरीके की जो आइलैंड है वहाँ पर इनेबल होके नहीं रखेगी, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लॉक पे सिंपली इस तरीके से प्रेस करके रखना है और ये वाला जो आइकन है इस पे जाना है। अभी आपको यहाँ से इसको अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो हो सकता है आपके डिवाइस के अंदर जो पंच होल कैमरा है वो मिडल में हो सकता है, बाकी ज़्यादातर डिवाइस के अंदर लेफ्ट साइड के अंदर ही है, तो आप लोग इसको अपने हिसाब से यहाँ पर इस तरीके से सेट कर सकते हो। बाकी अलग-अलग इमोजी के जो ऑप्शन है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। बाकी एक मैं आपको सजेस्ट करूंगा, ये जितने भी जो ऑप्शन है सभी को आपको ऑफ करके रख, ऑन करके रखना है, ताकि जो भी फीचर्स है ना वो अच्छे तरीके से यहाँ पर वर्क कर सके। बाकी गाइज यही था इस वीडियो के अंदर। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। अभी बात कर लेते हैं थीम को आप लोगों को कैसे अप्लाई करना है। तो आपको हमारा ये वाला टेलीग्राम चैनल मिलेगा ओप्पो सिस्टम ऐप अपडेट, इसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। सिंपली आपको यहाँ पर हमारी ये वाली एप्लीकेशन मिलेगी, इस पर क्लिक करना है और सेव टू डाउनलोड्स पे यहाँ पर कर देना है। अभी बैक आके आप लोगों को सिंपली यहाँ पर जाना है माई फाइल्स के अंदर और यहाँ पे आपको सर्च करना है स्पेस, तो आपको इस तरीके की एपीके है वो शो होगी। इस पे सिंपली आपको क्लिक करके रखना है और सेंड बटन पे जाना है। अभी आपको यहाँ पर थीम स्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा। वैसे ये थोड़ा आप लोगों को अलग लग सकता है, लेकिन आप लोगों को यहाँ से फ्री ट्रायल है वो कर देना है। बाकी ये जो थीम है वो अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद में थीम स्टोर पे जाके सेटिंग में जाके आप लोगों को यहाँ पर जो डिस्प्ले अवर अदर ऐप्स का जो ऑप्शन है इसको यहाँ पर ऑफ कर देना है, ताकि जब तक आप लोग इस थीम को ना हटाओ ना ये थीम है वो रिमूव नहीं होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम चैनल है उसको जरूर से ज्वाइन कर लेना जो कि ओप्पो का मेन टेलीग्राम चैनल है। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।